नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
अदानी का ग्रीन एनर्जी पर बड़ा दाव, 45 गीगावाट का लक्ष्य और स्पाइसजेट घाटे से उभरी 205 करोड़ मुनाफा।
आईफोन विनिर्माता कंपनी एप्पल हैदराबाद में स्थित फॉक्सकॉन के संयंत्र में अपने वायरलेस ईयरबड एयरपॉड का उत्पादन शुरू करेगी।
सूत्रों के अनुसार फॉक्सकॉन ने हैदराबाद संयंत्र के लिए 40 करोड़ डॉलर के निवेश को मंजूरी दे दी है। दिसंबर 2024 तक यहां बड़े पैमाने पर उत्पादन शुरू होने की उम्मीद है। एक सूत्र ने कहा कि फॉक्सकॉन की हैदराबाद फैक्ट्री में एयरपॉड बनाए जाएंगे। दिसंबर तक फैक्ट्री में बड़े पैमाने पर उत्पादन शुरू होने की उम्मीद है। मामले की जानकारी रखने वाले एक और सूत्र ने इसकी पुष्टि की है। आईफोन और फॉक्सकॉन को इस संबंध में जानकारी हासिल करने के लिए भेजे गए ईमेल का खबर मिलने तक कोई जवाब नहीं आया था। Bureau report, INBCN news.
Adani समूह की नवीकरणीय ऊर्जा company Adani green energy limited वर्ष 2030 तक 45 गीगावाट की नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता का लक्ष्य लेकर चल रही है।
कंपनी से जुड़े सूत्रों ने बताया कि Adani green energy limited SGL के पास 8,316 मेगावाट यानी 8.3 गीगावाट की नवीकरणीय ऊर्जा परिचालन क्षमता है और अन्य बारह एक सौ अठारह मेगावाट की क्षमता या तो निर्माण के करीब है या क्रियान्वयन के स्तर पर है। सूत्रों ने कहा कि कंपनी की स्थापित नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता को 20,434 मेगावाट के मौजूदा स्तर से बढ़ाकर वर्ष 2030 तक 45,000 मेगावाट यानी 45 गीगावाट तक ले जाने का लक्ष्य है। सूत्रों ने बताया कि एसजीएल अगले सात वर्षों तक हर साल सौर व पवन ऊर्जा से बिजली पैदा करने के लिए करीब तीन गीगावाट क्षमता का निर्माण करना चाहती है। एसजीएल में फ्रांसीसी ऊर्जा कंपनी टोटल एनर्जीज की 19.7 प्रतिशत हिस्सेदारी है। हाल ही में अमेरिकी निवेश फर्म जेक्यूटी पार्टनर्स ने इस कंपनी में 6.8 प्रतिशत और कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी ने 2.8 प्रतिशत की हिस्सेदारी ली है। Bureau report, INBCN news.
निजी एयरलाइन स्पाइसजेट का चालू वित्त वर्ष 2023 और 24 की पहली अप्रैल जून तिमाही में शुद्ध लाभ 205 करोड़ रुपए रहा। यात्रियों की संख्या बढ़ने और विमान ईंधन सस्ता होने से एयरलाइन को फायदा हुआ है।
कंपनी को पिछले वित्त वर्ष की समान अवधि में सात सौ उनब्बे करोड़ रुपए का शुद्ध घाटा हुआ था। अवधि में एयरलाइन की परिचालन आय 2002 करोड़ रुपए रही, जो पिछले वित्त वर्ष के समान अवधि में दो हजार चार सौ सत्तावन करोड़ रुपए थी। एयरलाइन का व्यय घटकर एक हजार दो सौ इक्यानवे करोड़ रुपए हो गया, जो पिछले वित्त वर्ष की पहली तिमाही में दो हजार बहत्तर करोड़ रुपए था। Bureau report, INBCN news.
सार्वजनिक क्षेत्र की steel authority of India limited यानी सेल का चालू वित्त वर्ष की अप्रैल जून तिमाही में एकीकृत शुद्ध लाभ चौहत्तर प्रतिशत घटकर 212 करोड़ अड़तालीस हजार रुपए रहा।
इस्पात उत्पादक कंपनी ने शेयर बाजारों को दी गई सूचना में कहा कि खर्च बढ़ने से उसके लाभ में गिरावट आई है। एक साल पहले की समान तिमाही में उसका शुद्ध लाभ 804.50 करोड़ रुपए रहा था। सेल ने कहा कि आलोचित तिमाही में उसकी कुल आय बढ़कर चौबीस हजार आठ सौ बाईस दशमलव तिरासी करोड़ रुपए हो गई, जबकि पिछले साल की समान तिमाही में यह चौबीस हजार एक सौ निन्यानवे दशमलव इक्यावन करोड़ रुपए थी। समीक्षाधीन अवधि में कंपनी का कुल खर्च बढ़कर चौबीस हजार पाँच सौ अट्ठानवे दशमलव शून्य छह करोड़ रुपए हो गया। Bureau report, BCN news.
Capital small finance bank का चालू वित्त वर्ष 2023 और 24 की पहली अप्रैल जून तिमाही में कुल कारोबार पंद्रह दशमलव छह प्रतिशत बढ़कर बारह हजार पाँच सौ चौरासी करोड़ रुपए हो गया। पिछले वित्त वर्ष की समान अवधि में बैंक का कुल पैंसठ प्रतिशत की अच्छी वृद्धि के साथ 30 करोड़ रुपए रहा।
बैंक शुद्ध एनपीए भी सुधर कर एक दशमलव सैंतीस प्रतिशत हो गया। बैंक की जमा राशि चौदह दशमलव छह प्रतिशत बढ़कर सात हजार चौसठ करोड़ रुपए हो गई और अग्रिम सोलह दशमलव आठ प्रतिशत बढ़कर पाँच हजार पाँच सौ उन्नीस करोड़ रुपए हो गया। कैपिटल स्मॉल फाइनेंस बैंक के प्रबंध निदेशक एवं सीईओ सर्वजीत सिंह समरा ने कहा कि वह मुनाफे से खुश है। ये कंपनी के बिजनेस मॉडल और रणनीतिक पहलों के प्रभाव को दर्शाता है। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
अदानी का ग्रीन एनर्जी पर बड़ा दाव, 45 गीगावाट का लक्ष्य और स्पाइसजेट घाटे से उभरी 205 करोड़ मुनाफा।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ताजा खबरों के लिए देखते रहिए INBCN NEWS. नमस्कार।